Hello friends, welcome to my YouTube channel study with Priya. आज हम अपने इस वीडियो में R O A R O दो हज़ार तेईस, दो हज़ार तेईस का सॉल्व करेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर टू, जो विशेषण विशेष्य से संबंधित है। विशेषण विशेष्य की कंप्लीट वीडियो जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है और भी जो हिंदी के छः टॉपिक हैं उन सब का पूरा कंप्लीट वीडियो मेरे इस चैनल पर उपलब्ध है। अगर आप पढ़ना चाहें तो आप उसमें से देख सकते हैं। और आज हम प्रैक्टिस सेट टू सॉल्व करेंगे विशेषण विशेष्य से संबंधित। चलिए शुरू करते हैं हम अपना हमारा इस ये थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है। इसके आगे वाले क्वेश्चन इसके मतलब कि चैनल में प्लेलिस्ट में आप जाएंगे R O A R O दो हज़ार तेईस, उसमें आपको मिल जाएगा। हिंदी का है प्लेलिस्ट वो, ठीक है। हमारा पहला क्वेश्चन है इसमें थर्टी टू नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है? ऑप्शन सी चमकीला। इसमें चमकीला शब्द क्या है? विशेषण है। चमकीला शब्द विशेषण है। संज्ञा शब्द चमक में इला प्रत्यय लगाने से यह शब्द बना है। धर्म, जाति व धन शब्द संज्ञा है। इनके विशेषण क्रमशः क्या होंगे? धर्म का होगा धार्मिक, जाति का जाति, धन का धनी या धनवान होता है, ठीक है। तो विशेषण विशेषण और इन सब की डिफिनेशन भी मैंने उसमें बता रखी है, अगर आप देखना चाहें तो उसमें जाकर देख सकते हैं। ज़्यादा बड़े बड़े वीडियो नहीं है, बहुत छोटे छोटे हैं, आप आराम से देख लेंगे, आपको समझ में भी आ जाएगा। और हिंदी में इससे बाहर कुछ भी नहीं पढ़ना है, बस R O A R O के सिलेबस में इसमें अगर आपने पूरे वीडियो देखे हैं तो आप समझ जाइएगा आपके पचपन नंबर कहीं नहीं गए हुए हैं, ठीक है। पचपन नंबर कहीं नहीं गए हुए हैं, आप आराम से उसको कर सकते हैं अगर आपने अच्छे से उन वीडियोज़ को देख लिया है। हमारा अगला क्वेश्चन है थर्टी थ्री नंबर, विशेषण विशेष्य की दृष्टि से कौन सा शब्द युग्म अशुद्ध है? ऑप्शन नंबर ए दृष्टि दृष्टिवत। इसमें कुछ क्या व्याख्या में देखते हैं। दृष्टि शब्द विशेष है जिसका विशेषण दृष्टिवंत है। शेष सभी विकल्पों में विशेष्य का प्रयोग किया गया है। दीपक, तेल, गुरु, शिष्य, मणि, रत्न। ऑप्शन नंबर इसमें अशुद्ध की जगह शुद्ध होना चाहिए, ठीक है। कौन सा युग्म शुद्ध है? तो ऑप्शन नंबर ए। अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से अशुद्ध कथन बताना है। जो केवल सर्वनाम की विशेषता बताए उसे विशेषण कहते हैं, गलत। विशेषण द्वारा जिस शब्द की विशेषता प्रकट हो उसे विशेष्य कहते हैं, बिल्कुल सही। जिस शब्द से किसी की विशेषता प्रकट, विशेष, विशेषण द्वारा जिसकी विशेषता प्रकट होती है उसे विशेष्य ही कहते हैं। अगला क्या है, जिस विशेषण के द्वारा किसी संज्ञा अथवा सर्वनाम के गुण प्रकट हो उसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं, बिल्कुल सही। जो विशेषण विशेष्य और क्रिया के बीच आए उसे विधेय विशेषण कहते हैं, बिल्कुल सही। तो इसमें अशुद्ध कथन पूछा था, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा, ठीक।
अगला हमारा प्रश्न है थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन, यह कमीज उजली है, वाक्य में कमीज शब्द है। इसमें कमीज क्या होगा? ये विशेष्य होगा, क्योंकि कमीज की विशेषता बताई जा रही है कि कमीज कैसी है, उजली है। ठीक, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला हमारा क्वेश्चन है थर्टी सिक्स नंबर, बाजार में बहुत घोड़े आए हैं, वाक्य में विशेषण की दृष्टि से इनमें बहुत शब्द है। कौन सा यह विशेषण है ये बताना है आपको। बहुत है तो इससे पता चल रहा है कि कुछ क्वांटिटी सही से नहीं पता चल रही है, बहुत है। निश्चित निश्चित तो है ही नहीं, अपूर्ण अपूर्ण भी नहीं, तुलनात्मक भी नहीं, अनिश्चित है। देखिए अनिश्चित परिमाण बोध विशेषण, ऑप्शन नंबर डी सही है। ऐसे ही बहुत सारे आएंगे कि वह बहुत खाना खाता है, मतलब जिसमें बहुत आएगा वो क्या हो जाएगा, अनिश्चित परिमाण बोध बोधक विशेषण। अगला हमारा क्वेश्चन है थर्टी सेवन नंबर, धुंधला शब्द में विशेषण है। संख्यावाचक विशेषण बिल्कुल नहीं, संख्या का वही नहीं है, सार्वनामिक भी नहीं है, गुणवाचक विशेषण, गुण बताया जा रहा है ना, धुंधला शब्द, धुंधला शब्द में विशेषण गुणवाचक विशेषण है। अगला हमारा प्रश्न है थर्टी एट नंबर, सरीखा शब्द में विशेषण है। सरीखा में कैसा विशेषण है? गणना नहीं की गई है, समुदायवाचक भी नहीं है, क्रमवाचक भी नहीं है, गुणवाचक है। ये क्या है? गुण बोला जा रहा है ना। देखिए व्याख्या में क्या है, सरीखा शब्द में गुणवाचक विशेषण है। गणनावाचक विशेषण में एक दो तीन गणना की जाए रहेगी। समुदायवाचक विशेषण में दोनों या तीनों का प्रयोग, समुदाय मतलब ढेर सारे ना, दोनों तीनों, और क्रमवाचक में पहला दूसरा तीसरा, तो इसमें क्या है, गुणवाचक है। हमारा अगला प्रश्न है थर्टी नाइन, निम्नलिखित में से किस वाक्य में उत्तमावस्था गुणवाचक विशेषण विशेष्य का प्रयोग किया गया है? ध्यान दीजिए, उत्तमावस्था गुणवाचक इन्होंने पूछा है। परमानंद कक्षा में सबसे होशियार छात्र है। देखिए इसमें सबसे प्रयोग हुआ है ना, सबसे, इसीलिए इसमें ऑप्शन नंबर ए सही है। इसका ये भी पढ़ लेते हैं हम लोग। व्याख्या क्या लिखी है, परमानंद कक्षा में सबसे होशियार छात्र है। इस वाक्य में उत्तमावस्था गुणवाचक विशेषण विशेष्य का प्रयोग किया गया है। यहाँ पे परमानंद विशेष्य और सबसे होशियार विशेषण उत्तमावस्था गुणवाचक है। आपको समझ में आ गया होगा। अगला है हमारा फोर्टी नंबर, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द गुणवाचक विशेषण है? इसमें गुणवाचक विशेषण आपको बताना है। पांचवा नहीं है, तीन भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, उचित, ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला हमारा क्वेश्चन है फोर्टी वन नंबर, भरत सरीखा भाई मिलना कठिन है। इस वाक्य में शरीखा शब्द है। सरीखा शब्द क्या है? ये गुणवाचक विशेषण है, अपूर्ण भी नहीं है, समुदाय भी नहीं है और आवृत्तिवाचक भी नहीं है। व्याख्या में देखिए, सरीखा शब्द में गुणवाचक विशेषण है। सरीखा का अर्थ सदृश है, ठीक है, सदृश। ज्ञातव्य है कि जो संज्ञा, जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम के गुण, दशा, स्वभाव इत्यादि बताते हैं उसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही हुआ, गुणवाचक।
अगला हमारा प्रश्न है फोर्टी टू नंबर, हजारों लोगों ने उसे देखा है, वाक्य में विशेषण है। कैसे, कितने लोगों ने? हजारों लोगों ने देखा है, तो इसमें विशेषण बताना है ना, तो इसमें ऑप्शन नंबर सी सही है, हजारों लोग कितने हैं? हजारों हैं, ऑप्शन नंबर सी सही है। फोर्टी थ्री नंबर, वह नौकर नहीं आया, वाक्य में कौन सा विशेषण है? वह नौकर है, याद रखिएगा वह नौकर, यह सर्वनामिक विशेषण। नौकर की विशेषता क्या है? वह नौकर, ये सर्वनामिक विशेषण है, ना ही गुण बता रहा है, ना ही परिमाण बता रहा है, ना ही संख्या बता रहा है। बहुत ही ईजी है, अगर आप इसकी प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपको आ जाएगा। अगर आपके पास कोई किताब आपने ले रखी है, उसमें से आप प्रैक्टिस सेट थोड़ा थोड़ा सॉल्व करते रहिए। हिंदी इतना कठिन नहीं है जितना लोग समझ लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए, सार्वनामिक विशेषण। अगला हमारा क्वेश्चन है फोर्टी फोर नंबर, इतिहास से विशेषण बनता है। ऐतिहासिक नहीं, ऐतिहासिक बनता है। क्या बनता है? ऐतिहासिक। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला हमारा प्रश्न है, तीसरा शब्द में विशेषण है। तीसरा शब्द में क्या है? इसमें होगा आवृतवाचक भी नहीं है, पूर्ण बोधक भी नहीं, गणना भी नहीं, क्रमवाचक है। बोल पहला, दूसरा, तीसरा, ये क्रमवाचक विशेषण होते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, चौथाई शब्द में विशेषण है। इसमें देखिए चौथाई आवृत्तिवाचक नहीं है, गणनावाचक भी नहीं है, क्रमवाचक भी नहीं, अपूर्णांक बोध विशेषण है। चौथाई शब्द में अपूर्ण बोधक विशेषण है। ऑप्शन नंबर डी सही है इसका। अगला हमारा क्वेश्चन है, विशेषण विशेषण जिस संज्ञा की विशेषता बताता है उसे क्या कहते हैं? जिस संज्ञा की विशेषता बताएँगे उसे तो विशेष्य कहेंगे। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला हमारा क्वेश्चन है, विशेष्य वह शब्द होता है। इसमें ऑप्शन नंबर विशेष क्या हो? जिस शब्द की विशेषता बताई जाती है, जिस शब्द की विशेषता बताई जाती है उसी को तो विशेष्य कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही होगा और सब ऑप्शन गलत हो गए। अगला हमारा प्रश्न है, मोहन एक अच्छा विद्यार्थी है, वाक्य में विशेष्य है। मोहन एक अच्छा विद्यार्थी है, किसके बारे में बताया जा रहा है हमें? मोहन के बारे में। वो क्या है? एक अच्छा विद्यार्थी है। तो विद्यार्थी के साथ कौन सा जुड़ा हुआ है? अच्छा। इसमें विशेष विद्यार्थी हो गया और अच्छा जुड़ा हुआ है विद्यार्थी के साथ, ये विशेषण हो गया विद्यार्थी मोहन, विद्यार्थी विशेष हो गया। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला हमारा क्या है? पचासवां नंबर, मोहन सुंदर बालक, वाक्य में विशेष क्या है? सुंदर बालक। तो इसमें बालक क्या होगा हमारा? ऑप्शन नंबर सी विशेष होगा, जिसके बारे में बताया जा रहा है। अब इसमें आप सोचेंगे कि मोहन भी तो हो सकता है, मोहन तो मोहन ही के बारे में तो बताया जा रहा है सुंदर, लेकिन सुंदर शब्द जो विशेषण जुड़ा हुआ है किसके साथ जुड़ा हुआ है? बालक के साथ जुड़ा हुआ है ना, तो इसमें बालक, अभी इसमें विशेष क्या हो जाएगा? बालक हो जाएगा और सुंदर विशेषण हो जाएगा। ठीक, ये प्रैक्टिस आप करेंगे तो आप जान जाएंगे।
सुधामयी, वात्सल्यमयी, तू प्रेममयी है, वाक्य में विशेष्य है। इसमें विशेष्य सुधामयी, वात्सल्यमयी, प्रेममयी नहीं, इसमें है ही नहीं, ठीक है, इसमें विशेष्य का प्रयोग नहीं हुआ है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर डी होगा। अगला हमारा प्रश्न है फिफ्टी टू नंबर क्वेश्चन, बड़ा घर छोटा आदमी और नीला वस्त्र में विशेष्य कौन कौन पद हैं? विशेष्य क्या होते हैं? जिस शब्द की विशेषता, बड़ा घर कैसा है? घर बड़ा है, छोटा आदमी छोटा है, वस्त्र नीला है, कौन सा? तो घर, आदमी, वस्त्र, ऑप्शन नंबर सी सही है। आप समझ गए होंगे। फिफ्टी थ्री नंबर क्वेश्चन, विशेष शब्द इसमें आपको बताना है। रामलला, बुद्धिमती स्त्री, रमापति, सीताराम। विशेष क्या है? सीताराम, ठीक, ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला हमारा प्रश्न है फिफ्टी फोर नंबर, निम्नलिखित में से विशेष पद आपको बताना है। अनुरागी, अनादृत, अपमानित, अग्नि। इसमें विशेष क्या है? अग्नि, ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला हमारा प्रश्न है पचपन नंबर का क्वेश्चन है, रमेश की पुस्तक पुरानी है, वाक्य में पुस्तक शब्द क्या है? पुस्तक पुरानी है, कैसी है? पुरानी है, पुरानी विशेषण हो गया, पुस्तक विशेष्य हो गया, ऑप्शन नंबर ए सही है। ओके, अगला हमारा है फिफ्टी सिक्स नंबर, विशेष्य शब्द है, इसमें बताना है विशेष्य क्या है। लंबा, सुंदर, लघु, ललिता, ललिता, ललिता इसमें विशेष है, ऑप्शन नंबर ए। अगला हमारा है निम्नलिखित में से विशेष्य पद बताना है fifty seven number, Uma, Kalima, Mahima, Madhurika, option number A सही है, उमा हमारा विशेष्य है। अगला देखते हैं हम फिफ्टी एट नंबर, दशरथ के प्राण राम के लिए आकुल थे, वाक्य में मुख्य विशेष्य क्या है? इसमें दशरथ के किस प्राण, प्राण राम के लिए आकुल थे, उनके प्राण जो है इसमें मुख्य विशेष्य है, ऑप्शन नंबर सी सही है। फ्रेंड्स, इतने दिनों से मैंने वीडियो नहीं बनाया, गले में इतना दर्द है अभी, बहुत मतलब बोल रहे हैं ना तो मुझे महसूस हो रहा है, उसमें कांटे जैसा लग रहा है, लेकिन फिर भी वीडियो तो बनाना ही है। Option number sorry fifty nine question number, इसमें आपको मैंने बताया ना प्राण, क्या होगा आंसर? प्राण, सी नंबर, दशरथ के प्राण इसमें मुख्य विशेष पूछ रहा है, ठीक। अगला है हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन, निम्नलिखित शब्दों में से कौन विशेष्य है? इसमें आपको विशेष बताना है, तो इसमें साफ साफ पता चल रहा है आकाश विशेष्य है, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है साठवां नंबर, वह एक अच्छा विद्यार्थी है, वाक्य में विशेष्य है। वह एक अच्छा विद्यार्थी है में विशेष क्या है? विद्यार्थी। विशेषता किसकी बताई जा रही है? किसके साथ विशेषण लगा हुआ है? अच्छा विद्यार्थी के साथ, विद्यार्थी के साथ, तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।